नमस्कार, F&O की पाठशाला में आपका स्वागत है। मैं हूं मानसी दवे और वायदा बाजार की एबीसीडी में हम फ्यूचर्स से आगे ऑप्शंस पर चले आए हैं और ऑप्शंस हमें सिखा रहे हैं जी बिजनेस के managing editor Anil Singhvi ji. Anil ji, call put ये सब हमने समझने की कोशिश की। ऑप्शंस की पिछली क्लास थोड़ी सी आ, समझ भी आई लेकिन डिफिकल्ट भी थी। अब सवाल ये है
वो मुश्किल है एक्चुअली और होगी भी थोड़ा, और मुझे ट्विटर पे मैसेज भी वैसे ही आ रहे हैं कि थोड़ा समझना मुश्किल हो रहा है, तो वो होगा एक्चुअली।
हम्म।
और आपका उसके, उसके लिए दो ही सॉल्यूशन है। एक तो ये कि आप उसको अगर ये सोचते कि एक बार देख के नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, आपको दो या तीन बार देखना पड़ेगा, पॉइंट नंबर वन।
जी।
और पॉइंट नंबर टू, जब आप इसको प्रैक्टिकल करेंगे ट्रेड, तब आपको थियोरेटिकल नॉलेज और प्रैक्टिकल ट्रेड दोनों मिला के करेंगे तब समझ में आएगा, पक्का समझ में आएगा, निश्चिंत रहिए।
हम्म। ठीक है।
लेकिन एक चीज और यहां कहना चाहता हूं, इसका मतलब ये नहीं कि समझने के लिए आप कल से ट्रेड शुरू कर दें, पहले थोड़े और आगे के एपिसोड समझ लीजिए कि ऑप्शंस कैसे काम करते हैं, तब आप उसको एक ट्रेड करके देखिए, फिर आपको अपने आप समझ में आएगा।
हम्म। और उसके बाद प्रैक्टिकल। हम्म।
तो जल्दबाजी ना करें, निश्चिंत रख के अपने आप पे भरोसा रख के आप समझेंगे, और मेरे पे भी भरोसा रखेंगे, मैं समझा दूंगा।
लेकिन प्रैक्टिकली जी बिल्कुल, वो तो है ही, लेकिन प्रैक्टिकली ट्रेड करने के लिए हमें ऑप्शंस खरीदने होंगे,
<laughs> खरीद भी सकते हैं, बेच भी सकते हैं, जो आपकी इच्छा है करें।
तो ऑप्शंस खरीदने के लिए क्या करना होगा, यही सवाल है।
खरीदना होगा Option, <laughs> सिंपल Option खरीदने के लिए Option खरीदना होगा, लेकिन उसका तरीका है।
<laughs> जी।
और इसमें मानसी एक चीज समझना जरूरी है कि Option तरीक खरीदने बेचने में और Future खरीदने बेचने में फर्क है।
ठीक है।
कैसे? Future में तो सिंपल है, आपने वायदा कारोबार में गए, एक Future खरीदा, एक बेच दिया, प्राइस कैश मार्केट के आसपास ही होती है, है ना, ज्यादा फर्क नहीं होता, थोड़ा प्रीमियम डिस्काउंट हो सकता है हल्का सा।
हम्म। जी।
लेकिन जब आप ऑप्शन ट्रेड करने जाते हैं तो बिल्कुल अलग है सिचुएशन।
ओके।
Option में पहली चीज, ट्रेडिंग किस चीज की होती है? सिर्फ प्रीमियम की, न कि पूरे अमाउंट की। यह फर्क समझना है। कैसे? आपको पिछले एपिसोड में मैंने स्ट्राइक प्राइस बताया था, याद है?
हाँ। हाँ।
स्ट्राइक प्राइस का मतलब ये कि हर एक अलग अलग प्राइस के Option ट्रेड होते हैं।
ठीक।
मसलन आपका निफ्टी चल रहा है ग्यारह हजार, तो निफ्टी के आपकी अलग अलग स्ट्राइक प्राइस हो जाएगी दस हजार नौ सौ पचास, दस हजार आठ नौ सौ, दस हजार आठ सौ पचास या ग्यारह हजार, ग्यारह हजार पचास, ग्यारह हजार एक सौ, ग्यारह हजार एक सौ पचास, ऐसे हर पचास पॉइंट की स्ट्राइक प्राइस होती है।
हाँ।
Option में सबसे बड़ी बात जो है कलाकारी वाली, वो यही है कि आपको कौन सी स्ट्राइक प्राइस का Option खरीदना है
डिसाइड कर सकते हैं।
ये डिसाइड करने के लिए ही आपको ये सब कुछ सीखना है।
पैसा कमाने का जो मंत्र है, जो फॉर्मूला है, वो इस बात पर डिपेंड करता है कि आपने क्या वाकई में सही स्ट्राइक प्राइस के Option में ट्रेड किया, और उसको करने में जिंदगी निकल जाती है कई बार। उसी की एक्सपर्टाइज हम करवाने की कोशिश करेंगे। तो आगे हम बताएँगे कि ये कैसे आपको तय करना है कि कौन सी स्ट्राइक प्राइस का Option खरीदना है या बेचना है, और किस स्ट्राइक प्राइस का Option खरीदने बेचने में क्या रिस्क और कितना पैसा बन सकता है।
हम्म। हम्म।
ये धीरे धीरे समझाएँगे आगे। अभी आप बेसिक समझिए। बेसिक क्या समझना है, जब आप Option ट्रेड करें, और Option से मेरा मतलब जब मैं खाली Option बोलूं तो एक चीज समझ लीजिए, वो पुट भी है और कॉल भी है,
दोनों ही है जी।
है ना। बाई नेचर क्या होता है, एक तो सारे जितने लोग मार्केट में आते हैं बाई नेचर सब तेजी वाले होते हैं, और कुछ ना बोलो तो खाली खाली Call option समझते हैं, <laughs> है ना, और वो भी खरीदना है, मतलब वैसा वैसा नहीं।
हाँ, समझते, खरीदारी, हाँ,
सी आपको क्या करना है समझिए, ग्यारह हजार निफ्टी चल रही है, आप चाहें तो दस नौ सौ पचास, दस नौ सौ का Call option खरीद सकते हैं, तेजी करने का इरादा है।
हम्म।
ग्यारह हजार पचास, ग्यारह हजार एक सौ, कोई भी स्ट्राइक प्राइस का आप Call option खरीद सकते हैं।
जी।
Call option खरीदने के लिए क्या करना होगा, प्रीमियम देनी होगी। तो जब आप ट्रेड करते हैं तो वो ट्रेड है ना, जैसे फ्यूचर्स में क्या होगा, फ्यूचर में निफ्टी चल रही होगी ग्यारह हजार कैश में, फ्यूचर में ग्यारह हजार पंद्रह, ग्यारह हजार बीस पे ट्रेड हो रहा होगा निफ्टी फ्यूचर्स।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन Option में ग्यारह हजार चल रहा है, अगर आप ग्यारह हजार पचास का Call option खरीद रहे हो तो उसका दाम चल रहा होगा साठ रुपए, पैंसठ रुपए, तो वो उतना ही देना है, साठ पैंसठ रुपए वो प्रीमियम देनी है।
अच्छा, वही देना है।
और ट्रेडिंग प्रीमियम की होती है, न कि स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम की।
तो मिलेगा भी वही प्रीमियम।
हाँ, ऐसा थोड़ी पैंसठ रुपए दोगे तो ग्यारह हजार मिल जाएँगे।
अच्छा,
अरे वाह, हाँ, बड़े स्मार्ट हो, गुजराती हो।
हाँ।
ओके <laughs> ओके तो पॉइंट ये कि आपको खाली प्रीमियम का ट्रेड करना है।
<laughs> हम्म।
यही सबसे बड़ा फर्क है फ्यूचर्स और options में, यह समझना जरूरी है।
हाँ,
Option आप चाहे खरीदें चाहे बेचें, Call option हो या put option हो, पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस वो आपको डिसाइड करनी है, आपने कर ली। अब उस स्ट्राइक प्राइस की जो प्रीमियम चल रही है उस प्रीमियम का आपका सौदा होगा। बस सिंपल, क्लियर है?
ठीक है, फंडा बिल्कुल क्लियर है, फ्यूचर्स की तरह नहीं।
हम्म तो जब आप है ना निफ्टी फ्यूचर खरीद रहे हो तो ग्यारह हजार पच्चीस, ग्यारह हजार तीस में खरीद रहे बेच रहे हो, और जैसे निफ्टी का ग्यारह हजार का Call option खरीदने का मन हुआ, वो ट्रेड होगा मुश्किल से सत्तर अस्सी रुपए में।
हाँ, सिर्फ प्रीमियम, सिर्फ प्रीमियम, और मिलेगा भी वही उतना ही जितना प्रीमियम, ना कि
हाँ हाँ, वो वो, वो प्रीमियम कितनी ज्यादा बढ़ती घटती कैसे बढ़ती है, कितना पैसा बनता है, ये मैं आगे बताऊँगा।
ठीक है।
ये ये पैसा बनाने वाली जो बहुत वो इच्छा हो जो हो रही है ना वो, हाँ रुको रुको रुको,
हाँ हाँ, वही है, लेकिन मैं वही बोल रही हूँ, मैं अभी ट्रेड नहीं करने वाली, या ना ही हमारे दर्शक भी कोई भी फिलहाल।
हम है ना ये F&O की पाठशाला में एक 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 सीढ़ी चढ़ रहे हैं, लिफ्ट से नहीं जा रहे हैं, है ना।
हाँ हाँ, सही बात है, और सीढ़ी ही चढ़ना ज्यादा जरूरी है,
हाँ सीढ़ी चढ़ना है तो धीरे धीरे एक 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 स्टेप ऊपर चलिए।
फायदेमंद भी वही है।
हाँ, तो ये समझ में आ गया कि आपको कैसे ट्रेड होता है, करेक्ट?
ठीक है, लेकिन मैं ट्रेड अभी आ, हमारे कोई दर्शक नहीं करेंगे, पहले इसे समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन फिर भी ये सवाल, रिस्क जो है वो क्या होगा, मेरी रिस्क फैक्टर क्या है?
हाँ हाँ, अब इसमें दो चीजें, रिस्क इस बात पर डिपेंड करती है कि आप Option खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं।
हम्म। ओके।
ठीक है, जैसा कि Option की बेसिक चीज हमने क्या बताई, Option क्या है? Option आपको एक हक देता है, राइट देता है, अधिकार देता है कि आप इतने पैसे दीजिए और आपको एक राइट मिल रहा है वो stock या वो इंडेक्स किसी पर्टिकुलर प्राइस पे खरीदने या बेचने का, राइट?
या आइदर राइट टू बाय या सेल।
Call Option है तो right buy, right to buy, put option है तो राइट टू सेल, करेक्ट?
सेल। जी जी
तो जब आप खरीद रहे हो तो आपकी रिस्क उतनी ही है जितनी प्रीमियम आपने दी, सिंपल,
ठीक है।
करेक्ट? यानी कि अगर आपने कोई Call option खरीदने के लिए सौ रुपए दिए, निफ्टी का ग्यारह हजार का Call option आपने खरीदा सौ रुपए में, अब वो निफ्टी ग्यारह हजार वाला दस हजार हो जाए, आपके सौ रुपए से ज्यादा का नुकसान नहीं हो सकता। आपका मैक्सिमम नुकसान फिक्स हो गया क्योंकि आपने Call option खरीदा हुआ है, तेजी की पोजीशन बनाई है, ठीक है।
ठीक है। हम्म।
या आपने put option खरीदा है, यानी मंदी की पोजीशन बनाई, आपने ग्यारह हजार का put option खरीदा और निफ्टी हो गया बारह हजार, आपके सौ ही रुपए जाएँगे जितनी प्रीमियम आपने पे, आपकी प्रीमियम जीरो हो जाएगी।
हम्म।
तो समझ में आ गया, जो Option बायर है उसकी रिस्क कितनी है?
जितनी प्रीमियम उसने भरी है।
करेक्ट, जितनी प्रीमियम में आपने ट्रेड किया है, जितने प्रीमियम देके आपने वो Option खरीदा है।
ठीक है। हम्म।
क्लियर है?
हाँ क्लियर है, लेकिन एक सवाल ये भी है,
अब नहीं नहीं, अभी आपका सवाल का आधा ही हिस्सा हुआ, आपने खरीदा है, यही तो दिक्कत है मानसी, जो सारे जितने ट्रेडर हैं वो सब खरीदने के बारे में सोच, अरे बेचेगा कौन फिर?
वही तो है मेरा अगला सवाल।
हाँ तो अभी तो उसका जवाब मैं देता हूं। तो जब आप खरीद रहे हैं तो आपकी रिस्क उतनी है, तो कोई तो एक ऐसा आदमी है ना जो अनलिमिटेड रिस्क ले रहा है,
हम्म।
जो Option बेच रहा है, Option सेलर, Option राइटर जिसको हम बोलते हैं, उसकी रिस्क अनलिमिटेड है, उसकी कमाई फिक्स है जितनी प्रीमियम आ रही उतनी। लेकिन अगर निफ्टी आपने दस हजार, ग्यारह हजार का Call option खरीदा सौ रुपए में और किसी ने वो बेचा है और निफ्टी हो गया बारह हजार, तो जो राइटर है उसको पूरा पैसा देना पड़ेगा, जो Option सेलर है।
ठीक है। हम्म।
तो ये चीज ध्यान में रखिए। तो Option सेलर के केस में रिस्क अनलिमिटेड है, ठीक उसी तरह जैसे आप Future बेचते हो ना
हम्म।
तो आपकी रिस्क अनलिमिटेड है, Future खरीदते हो तो रिस्क आपकी जितनी प्राइस उतनी होती है। तो Future में कैसे रिस्क होती है हर एक पॉइंट के साथ, कमाई और दोनों। Option में जब आप Option खरीदते हो तो आपकी रिस्क आपको पता है, लेकिन जब Option आप बेचते हो तो आपकी रिस्क अनलिमिटेड हो जाती है।
वैसे तो कई बार लगा, लेकिन आज मैं आपको बता भी देती हूँ कि दर्शकों को भी और मुझे भी लगता है कि ये क्लास जो है थोड़ी और लंबी होनी चाहिए, और आज भी लग रहा है क्योंकि options बेचने में हमें और
जब है ना दवा का डोज हेवी हो ना, छोटा छोटा ही देना चाहिए, आज के लिए इतना काफी है।
चलिए, तो आगे और भी हैं बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स और options अगर ख-, खरीदा कैसे वो तो हम समझ रहे हैं, लेकिन बेचना है तो और क्या करना है थोड़ा और डिटेलिंग में अगली क्लास में हम समझेंगे। आप बने रहें हमारे साथ। नमस्कार।